नेपाल के काठमांडू में गोलगपो की विक्री पर बैन लगा दिया गया है आशंका जताई जा रही है भारत में भी गोलगपो की विक्री पर रोक लगाई जा सकती है दरसल काठमांडू घाटी में इन दिनों तेजी से हैजा बिमारी फैल लई है हैजा एक जलजनित रोग है इसकी रोग थाम के लिए यहां गोलगपों की विक्री पर पूरी तरह रोग लगा दी गई है भारत से नेपाल और नेपाल से भारत रोजानक कई लोग आते जाते हैं इसको लेकर भारत में भी अलर्ट जारी हो गया है काठमांडू में गोलगपों की दुकानों पर जाच में पाया गया कि यहां इस्तेवाल होने वाले गोलगपों के पानी में हैजा के बैक्टीरिया मिले हैं भारत में भी जल्दी कई राज्यों में मानसून पहुशने वाला है बारिश शुरू होने वाली है बारिश के मौसम म कई बिमारीयों के पहलने की आशंका रहती है इसलिए संभावना जताई जा रही है कि नेपाल की ही तरह यहां भी गोलगप्तों पर रोक लग सकती है